अलो गाइज विलकम तो माइट चैनल तो आज में बात करूंगा एक इंपोर्टेंट इंफॉर्मिशन के बारे में और वह प्लेजमेंट अबाउट पाब्लिक पॉलिशी राइट तो यह इंफॉर्मिशन मुझे अभी पता चला है हाली में क्या है ना आयाइटी बोंबे में जो मस्टर्स पोग्राम है पॉब्लिक पॉलिशी डोमेन में तो उसमें ना प्लेसमेंट के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है किसी जगह पे नहीं है तो एक बात बताना चाहता हूं रिसेंटली में मेरा पूराना इंस्टिट्यूट जॉइन किया हूं आयाइटी ब इन डोमेन ओफ पॉब्लिक पॉलिशी तो 2019 में आयाइटी बोंबे में मस्टर्स इन पॉब्लिक पॉलिशी स्टार्ट हुआ था तो 29 अंदेन पास आउट होगा कब 21 में तो ये पास आउट यारे एक ही बैच निकला है तो 22 में जो बैच निकला है जितने सारा स्टूडेंट है दो बैच निकला है अभी तक तो ये जो दो बैच में ज्यादातर प्लेज हो चुका है यह मुझे उराली पता चला पॉराली पता चला इंदा सेंस डिसकासिंग कि मैं भी पॉलिक पॉलिशी डोमेंट में अभी पीच्ड कर रहा हूं आईटी मुझे यह पता चला है जितने सारह स्टूडेंट था दो बैच में 2019 & 2020 का बैच हे तो सब को प्लेजमेंट मिल चुका है जिन लोगों प्लेजमेंट में बैठा था तो देगवाट प्लेजमेंट है बट इसका कोई अब बबॉस्ट कर ने अचिक सुटेंट कर चला है को और तो exactly database नहीं है साथ IIT बहुत अच्छे से प्रिपेर करेंगे कुछ database प्रिपेर करेंगे दें दें विल अबलोड इस किस-किस domain में किसको क्या मिला है ठीक है बट यह बात सही है public policy domain का demand इंडिया में बहुत जादा है बहुत important है यह domain okay and जिसको भी public policy domain में आना है नेक्स सेजन में तो मैं पीड में इंटर्शिप स्टार्ट करूंगा पूरा प्रोसेस भी पता है and मैं खुद IIT Bombay public policy असंग देशाई center for public policy studies इस center में PhD कर रहा हूं so definitely I will be there for all of you I will help you a lot to get a seat in this IITs and that's it about like placement of MPP program at IIT Bombay so I think this information will help you a lot okay so that's all from my side Jain Bande Maathar